मैं येति वर्या कुमार विजय आप सभी दर्षकों का देनी येति राशिभल चैनल में हार्दिक स्वागत करता हूँ और सबसे पहले आपको नए वर्स 2023 की हार्दिक सुब कामना देता हूँ और प्रातना करता हूँ कि नए साल आपके जिवन में खुब खुशियां लेकर आ नया साल आपका कैसा बीतेगा यहां मैं बताओंगा लेकिन राशिभल बताना से पहले मैं आपको एक जनवरी 2023 को सुबह सुर्योदे के समय की गरहों की इस्तती आपकी वर्सब राशिवाड़ों के लिए कैसी रहेगी यहां मैं बता देता हूँ और उसके बाद मैं नया सा दो हजार 2023 को सुबह सुर्योदे के समय आपके लिए गरहों की इस्तती कैसी रहेगी यहां दिख रहा है इसमें इसमें आपके लगन वाव मैं मंगल वक्री ओकर के गोचर कर रहे हैं और चठे रोग रणा और सत्रो इस्तान में तुला राशि में केतु का गोचर है आठवे खर्च बाव में राहू चंदर की यूती है इस प्रकार से गोचर को देखते वे ऐसा मेरा जोतिश्या अन्वान है कि आपके लिए नया वर्ष 2023 का काफी उतार सड़ाव के बावजूद अच्छा बीतने का अन्वान है क्योंकि केतु चठे रोग और सत्रो इस्तान में खर्च बाव में बैठे हैं यह तीनों इस्तान जो है असुब मने जाते हैं और इस इस्तान में बैठे सुब गरह भी अपना पूरा सुब फल नहीं दे पाते या ऐसा कहें कि असुब इस्तान में बैठे गरह जिस बाव के स्वामी होते हैं उस बाव के सुब फल में कमी कर देते हैं इस साल में 17 जनवरी को सनी देव आपके दस्वे करम वाव में आ जाएंगे और 22 अप्रेल को 22 अप्रेल 2023 को गुरु अपनी राशी बदल कर आपके बार्वे खर्चिस्तान में आ जाएंगे वरस के सरू के पहले दिन सूरियोदे के कुंडली में आपने देखा कि 2023 को आपके दस्वे करम इस्थान में आ जाएंगे तो अचानक से आपके सभी रुकेट के काम बनने लगेंगे वैपार में वैवशाय में आपके तेजी आना सुरू हो जाएगी नौकरी में हैं अगर आप तो आपको इस्थान परिवर्तन और वितन वर्दी के योग भी बन की संभावना है आए भी आए के भी जो है नए रस्ते आपके लिए खुलेंगे धन कमाने के अनेक अउसर आपके सामने रहेंगे अलांकि ये वरस आपके लिए मैनत करवाने वाला रहेगा और अगर मैनत सही किया तो लाब भी मिलेगा स्वास्ति की दर्ष्टी से देखें तो साल के सरू में राशी का जो स्वामी सुक्र है वा सनी के साथ मकर राशी में गोचर कर रहे हैं फिर जब कुम राशी में अपरवेश करेंगे सनी देव तो आपको सहत से समंदित कई परकार की परिशानिया हो सकती है जिनको सर्दी खांसी जुखाम अक्सर रहता है उनको फेपडों से और सांस से समंदित परिशानी हो सकती है मार्च के बाद में स्वास्ते में आपके सुधार आना सरू हो जाएगा खेल और सिनिमा से आयप राप्त करने वाले या जुड़े वे जो लोग है अब इस साल में कई परकार के संगर्स उनको करने पड़ेंगे और कड़ी मेहनत करने के बाद उनको सफलता मिलने का योग बनेगा मेरा यह वीडियो जो है चंदर राशी पर अधरीत है इसलिए आपकी जनम कुंडली में जो आपकी जनम की राशी है उसी के नुसार आप मेरे चैनल पर अपना वार्शिक राशिपल देखे मैं इस वीडियो में वार्शिक राशिपल बता रहा हूँ इस वीडियो में आपके लिए आपका 2023 में कैरियर कैसा रहेगा वेपार कैसा चलेगा आर्थिक इस्ति कैसी रहेगी परिवार में सुक कितना मिलेगा वेवाइक सुक कैसा रहेगा संतान सुक कैसा रहेगा कि आपका यह साल कैसा बीतेगा वीडियो के अंत मैं वरुषब रिच्षी की जो महिलाएं उनके लिए विदी बहुत हैं आप मेरा वीडियोरा बैद्विट्र ärश हैं, वीडियो के अन्त मैं मैं टोकॉप हैं पतनतों ने की विदेवस्वएंB परिवार के लोगों में ताकि वह भी अपना नए साल 2020 का जान सके मेरा जो फॉन नंबर है आप यहां पर नीचे देख रहे हैं 9462575291 यहां जो नीचे देख रहे है इस्क्रीन के उपर इस नंबर पर आप कब पहुन करें यह टाइम टेबल भी यहां दिखाई दे रहा है आप इस टाइम टेबल पर यानि के रहविवार को केवल दिन में 10 बज़े से 11 बज़े के बीच में आप मेरे को पहुन करें इसके लबा ना करें मैं थोड़ा विजी रहता हूं आपसे बातसित नहीं कर पाऊंगा अब बढ़ते हैं और देखते हैं कि आपके लिए नया वरस 2023 का कैसा बीटेगा सबसे पहले बात करते हैं 2023 में आपका कैरियर कैसा रहेगा यह 2023 का साल कैरियर के द्रिश्टी से देखें तो आपको अपने मेहनत और संगर से अच्छा बनाना पड़ेगा या सुधारना पड़ेगा 17 जनवरी को सनी कुम्राशी में आ जाएंगे और अपनी तीश्री द्रिश्टी से आपके बार में खर्च बाग को देखेंगे इसलिए आई से अधिक खर्च की इस्तिती का निर्मान हो जाएगा और खर्च बढ़ेंगे तो खर्च के लिए अधिक आयप आने के लिए ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी और मार्किट में आप अगर अकेले वेपारी तो है नहीं, मार्किट में भी आप कोई अकेले तो वेपारी है नहीं कि सारे ग्राख आपके पास आएंगे वहां भी आपके तरह के बहुत से रहे दूसरे चोटे बड़े वेपारी होंगे तो उनसे भी आपको इस साल के अंदर competition करना पड़ेगा यानि कि इस साल में आपको खुब मैनत से ही धन मिलेगा अगर आप खेल, फिलम, एड़टाइजिंग, प्रिंटिंग, डिजाइनिंग, चित्रकला, संगीत, स्टूडियो के काम, कलाकारी, ब्यूटी पार्लर, इंटीरियल डेकोरसन, मनीहारी, मैचिंग सेंटर, आंगण मारी है, प्लास्टिक का समान है या प्लास्टिक से समनित कोई बस्तू, के बढ़ने के जितने भी प्रियास करेंगे, तो आपको कम्पिटिशन और टप शेट अप होता जाएगा, और उसके बाद में आपको जो है, मेहनत से आपकी इस साल के अंत में, आपका जो केरियर का ग्राफ है, वह सुधरना शुरू होगा, या जैसा पहले था, उस नहीं जाएगा, भले तेजी से उपर ना चड़े इस साल में, लेकिन जो सामाने शुरू है, वह तो कम्पिटिशन बनी रहेगी, या जैसा आपने आज दिन तक मेहनत करके बनाया, वैसा बना रहेगा, इसलिए आप इस साल खूब मेहनत करें, अगर आपको अपने केरियर क पूरी करने के लिए कहीं से करजा आदी लेने की नौबत आ सकती है, वैसे अगर कोई नया इन्वेस्ट करने की अगर आप सोच रहे हैं, तो सावधानी पूरुक करना ठीक रहेगा, और सुरक्षित निवेस करने से ही आपको लाग मिलेगा, गुरु के मेश रासी में और आपके बारवे खर्चवाव में परवेस करने के बाद में, गुरु की पांसवी जर्ष्टी है, सुक और म आपको एक कुशल धन परवंदक बना कर आई और वे में बैलेंस बना कर रखेंगे, तो यहाँ आपके लिए ठीक रहेगा, अब देखते हैं, दो हजार तेईश में आपके परिवार का सुक कैसा है, दो हजार तेईश में सरु में दूसरे धन और कुटुम इस्तान का स्वा होना है, और खासकर आपको अधिक निरासा हो सकती है, आप परिवार के बीच में जब भी कोई बात करें या रखें, तो यह न समझें कि वो बात सब दोग आराम से मान जाएंगे, तो आपको थोड़ा वहाँ भी सब को समझाने के लिए महनत करने पड़ेगी, मार्च से यहां भी आपके खर्च की चिंता आपके लिए परिशानी बढ़ाने वाली रहेगी, माता का सुक अप्रेल मद्य से अच्छा रहेगा, पिता का साथ भी साल के सुरू से अच्छा और सयोगात्मत बना रहेगा, भाई बहन से बहस नहीं करना है, और नहीं उनके काम में रोक करनी है, सब समझदार है, जो भी करेंगे, परिवार के लिए अच्छा करेंगे, आप बिना टेंशन के उनको जो काम करने दो, आपको जो काम करना है, उनसे सलहा लेकर कर सकते हैं, अब देखते हैं, 2023 में आपको व्यवाइक शुक कैसा रहेगा, या आप किसी से प्रेम प्य प्यार का संबन कैसा रहीगा, नया साल 2023 का आपके व्यवाइक जीवन के लिए काफी अच्छा रहने वाला है, सब्तम जीवन साती इस्तान का स्वामी मंगल साल के शरू में आपके लगन इस्तान में रहेंगे, आप अपने जीवन साती के साथ खूब प्यार करते हैं, और अ अपने जीवन साती को इंप्रेस करने के कई अवसर मिलेंगे, अगर आप अविवाइत हैं, तो इस साल में आपको निशिती, आपकी पसंद के अनुसार, मन पसंद जीवन साती मिल जाएगा, ऐसा योग बनेगा, और इस वरस में ही आपकी साधी भी हो जाएगी, या आप अ तो आपका प्रेम जो है, वह इस साल में परवान चड़ेगा, अभी तक आपके जीवन में कोई प्रेम करने वाला अगर नहीं आया है, तो निरास नहों, इस साल में आपके जीवन में कोई खास वेक्टी आपके जीवन में आने वाला है, जिससे आप प्रेम कर सकते हैं, 2023 का साल आपके लिए संतान से जो सुक है उसके लिए बहुत अच्छा है आपके संतान नहीं है और आप युवा जोड़े है या नव विवाईत है तो इस साल में संतान की प्राप्ती के अच्छे योग है और अगर आपकी संतान बड़ी है तो उसके रोजगार की समस्या या साधी विवा की समस्या का समादान भी इस साल में आपके हो जाएगा और आप संतान की समस्याओं से मुक्त होकर बिलकुल निश्चित हो जाएगे अगर बात करें इस साल में आपके स्वास्ते की तो यह साल आपके लिए शर्दी जुखाम कफ सांस लेने के तक्लिब या फिर दमा अधी जैसे परिशानियों वाला थोड़ा बहुत हो सकता है अलांकि ऐसा नहीं है कि यह सब जो बिमारिया मैंने गिने यह सब आपको होगी इसमें से कोई छोटी बुड़ी एक अधी बिमारी समय के खाए ठंडे जो पेपदार्थ होता है उन पेपदार्थों को भी आप ना पिए क्योंकि यह इस साल में आपके लिए अच्छा नहीं रहने वाला है अब मैं आपको वर्सबराशी की जो मैलाएं हैं उनके लिए बताता हूं कि 2023 का साल उनका कैसा बीतेगा आप वर्सबराश गुलने मिलने वाले होती है पराए पराए हर मेफिल में आप दूसरे लोगों का जो ध्यान है आप अपनी तरफ आकरसित करने में काम्याब हो जाती है और लोग आपकी परसंसा भी करते हैं इस साल में आप अपने आपको मैंटें करने में मैंटें करने पर या मैंटें रख अगर आप लापरवार रही तो कोई रोग आपको गेर सकता है जिसके कारण आपको कमजोरी मैसुस हो सकती है अगर आप वेपार से किसी परकार के बिजनिस से जुड़ी है तो इस साल में थोड़ा संगर्श करके आप सफल हो सकेगी आपको अपने वेपार या बिजनिस को हो सकती है बस आप मेहनत जी लगा करें आपका पारिवारिक जो जीवन है वह सुखद रहेगा बाई बैनों का साथ और सेयोग भी मिलेगा अगर आप विभाईत है तो पती के परती आप अमेशा समर्पित बाव से विवार करेगी और आपके जो पती है उनको भी आप थोड़ मतलब इच्छा के नुसार जैसे मां लोग कई गुमने की उनकी इच्छा है तो आप उनके साथ हा करें चले जाएं ऐसा नहीं कि भी आप करें काम है यह नहीं तो आप क्या है कि पती की जो इच्छा है उनकी भी थोड़ी पूर्ती करें उनकी भी समान करें इच्छा उनकी अगर आप प्रेम करती हैं, तो आपका प्रेम सफल रहेगा, और अपने प्रेम को भी आप साधी के रिष्टे में बदलने की सोच रही है, तो अपने परिवार में बात करें, तो सहमती मिलने के योग है, आपकी आर्थिक इस्थिती बहुत अच्छी रहेगी, मजबूत केवल आप अपना जो वहान है, साल के शुरू में सावधानी से चलाए, और नया काम करने से पहले समझदार की और परिवार की शला लेकर करें, ये साल आपके लिए सडक से सिखर तक पहुंचाने के लिए एक मारग है, या आपको मोका मिला है, अब मैं आपको आपके लिए सुब और असुब बताऊंगा, और आपके लिए आपकी राशी की देवी जो महालक्ष्मी माता है, उनके लिए जपने के लिए मैं आपको मंतर भी बताऊंगा, अब आप इस बाग को जो मैं बताने वाला हूँ, बहुत द्यान से देखे, आपके लिए बहुत जरूरी है, आपकी राशी वर्सब है, और आपकी राशी के जो स्वामी सुक्र है, और आपकी राशी के स्वामी सुक्र है, और आपकी राशी के स्वामी या आपकी राशी के जो देवी माता मानी जाती है, वह लक्ष्मी माता मानी जाती है, आप दुर्गा माता के भी पूजा कर सकते ह आपके लिए शूब रंग जो है वह सफेद है इसके अलावा हरा और बिल्यू रंग भी आपके लिए शूब फल देने वाला रहता है आपके लिए शूब रंग जो है दो और साथ होता है आपके लिए अनुकूल दिशा जो है उत्तर पूर्व होती है पूर्व या उत्तर सुब दातों में आपके लोहा है इस्पटिक है शीशा है ये तीन परकार के दातो है या आपके लिए अतिसुब होते हैं और अगर आप नग नगीना पहनना चाते हैं तो आपकी रासी का जो नग होता है वह हीरा होता है वह आप पहन सकते हैं हीरे के अलवा पन्ना और निलम आप पहन सकते हैं, लेकिन हीरे के अलवा आप कोई भी नग अगर पहनते हों, तो पहले अपनी कुण्डली को किछी विद्वान जोतसी को बता करके, या पता कर लेना, कि आप जो नग पहन रहा हो, वा आपके कुण्डली के नुसार आपके लिए सुब फल दाई है या नहीं है आपके लिए सुकरवार का दिन हमेशा सुब रहता है बुधवार का दिन भी हमेशा सुब रहता है और सनिवार का दिन भी आपके लिए सुभी रहता है इस साल में आप अपने गरवानों के विरुद जाकर कोई काम ना करें मैंने बता है ना मैं आपको बता हुगा कि आपको इस साल में क्या करना और क्या नहीं करना है इस साल में आप अपने घरवाणों के विरुद में जाकर कोई काम ना करें ऐसा करने से आपको हानी होगी और परिवार के साथ में सहयोग और सला से काम करेंगे तो लाब मि तो वहां आपके लिए शुब रहेगा अब मैं आपको लक्षमी माता का आपके लिए एक चमतकारी के मंतर बता रहा हूं जो आप इसक्रीन पर भी देख रहे हैं इस मंतर की रोजाना घर में आप सुबह या साम घर में लक्षमी जी की पोटू के सामने या मूर्ती की सामने गी का दिपक जला कर दो माला रोज करें और सुकरवार के दिन माता जी को खीर का भोग लगाए तो यहाँ आपके लिए सुब रहेगा अब मैं आपको इस साल में करने के लिए उपाई बता देता हूं कि आप नियमित रूप से सपेद चावल के 28 दाने गिनकर सुबह घर से निकलते समय काम पर निकलते समय बाहर जाते समय अपने पैकेट में कागज की पुड़ी बना कर रख ले और जब साम को वापस घर आते हैं तो वह चावल की पुड़ी को खोल कर चावल कहीं बाहर ऐसी जगह डाल दे जाना चीड़ी कबूतर चींटी वगएरा मकोड़े खार ले फिर उसके बाद में आप घर में आ जाएं ऐसे आपको रोजाना करना है इससे आपके घर में सुखसानती होगी और संपत्ति बढ़े है तो इस वीडियो को आप जरूर लाइक करें जादा से जादा अपने वरशभर राषी के सात्हियों में मित्रों में परिवार के लोगों में इसको शेयर भी करें और नीचे कमें बॉक्स में आप अपनी राषी के जो देवीमता है लख्मि-मता उनके लिए जय महालक्षमी अवश्य लिक्या है अगले वीडियो में मैं आपको मिथुन राशिका नए साल 2023 का वार्शिक राशिबल बताऊंगा तब तक जाए जने अंदर